Ladakh में भारत और चीन के जवान कई स्थानों पर अभी भी आमने सामने डटे हुए हैं। कई दौर की वार्ता हो चुकी है, लेकिन फिंगर एरिया सहित तीन चार स्थानों पर अभी भी मामला फंसा हुआ है। कुछ दिनों बाद Ladakh में मौसम बदलने वाला है और मौसम से लड़ने की तैयारी में भी दोनों देश जुट गए हैं। तनाव अभी भी बना हुआ है और इस तनाव के बीच भारत और चीन के जवानों के लिए एक अलग ही तरह की लड़ाई लड़ी जा रही है, जिसमें शस्त्रों का इस्तेमाल नहीं हो रहा है। तो क्या चल रहा है LAC पर, इस रिपोर्ट में देखिए।
बीते तीन महीनों से भारत चीन सीमा पर हालात बिगड़े हुए हैं। दोनों देशों के बीच कई दौर की वार्ता हो चुकी है, लेकिन मामला अभी तक पटरी पर आता नहीं दिख रहा है। भारत लगातार जून से पहले वाली स्थिति बहाल करने की बात कर रहा है, लेकिन चीन भौगोलिक स्थिति में बदलाव चाहता है, जो भारत को मंजूर नहीं है। दोनों देशों के बीच चल रही बातचीत के बाद चीन और भारतीय जवान कुछ स्थानों पर तो आमने सामने की स्थिति से हट गए, लेकिन फिंगर एरिया में अभी भी हालात नहीं सुधरे हैं। यहाँ अभी भी लड़ाई चल रही है, लेकिन इस लड़ाई में Banner और Loud Speaker ओं का इस्तेमाल हो रहा है, यानी ये लड़ाई मानसिक रूप से लड़ी जा रही है। भारतीय जवान जो Banner का इस्तेमाल कर रहे हैं वो अंग्रेजी और मंदारिन में तैयार किए गए हैं, जिस पर लिखा है, शांति बहाल रखने के लिए आप वापस अपने इलाके में लौट जाओ, इस समय आप भारतीय जमीन पर हो। वहीं भारतीय सेना के Banner को देखते हुए चीन ने भी Banner तैयार किए हैं। चीन के Banner पर अंग्रेजी और हिंदी का इस्तेमाल हुआ है। चीनी जवानों ने अपने बैनरों पर लिखा है कि हम अपने ही इलाके में हैं। अब ऐसे में शांति और सौहार्द बनाए रखने के लिए भारत और चीन को बराबर पीछे हटना होगा। दरअसल दोनों ही देश सीधे टकराव से बचने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि सीधे टकराव से स्थिति खराब होने का अंदेशा है और कोई भी देश स्थिति को हाथ से निकलते नहीं देखना चाहता। यही कारण है कि LAC पर जवानों की लड़ाई अब जुबान की लड़ाई में बदल गई है। LAC पर इस समय के हालात को लेकर भारतीय अधिकारियों ने बताया कि पूर्वी Ladakh में बीते कुछ सालों के दौरान जब कभी भी भारत और चीन के बीच गतिरोध पैदा हुआ, दोनों तरफ से कई बार Banner का इस्तेमाल किया गया, लेकिन इस बार दोनों तरफ के जवान अपनी अपनी पोजीशन पर डटे हुए हैं, जिस कारण यह अंदेशा बना रहता है कि कभी भी लड़ाई हो सकती है। db live ki report.